आज हमारा टॉपिक होगा law of conservation of mass की practical verification by Henry Landor's experiment टॉपिक का नाम है practical verification of law of conservation of mass by H. Landor's चैड़ी ये स्टार्ट करते हैं देखते हैं इस practical के अंदर इन्दोंने क्या चीज़ पर फॉर्म की जैसा law of conservation of mass के अंदर हम लोग ये चीज़ पर चुके हैं कि जितना reactor का mass होता है उतना ही reaction जब product side पर convert हो जाता है उसका mass भी उतना ही होगा इस चीज़ को समझने के लिए Henry Landor's ने एक experiment पर फॉर्म किया इस practical को देख लेते हैं कि इसके अंदर हमें क्या चीज़ थी हमारे पास एक tube है इस tube को नाम दिया जाता है H shape tube का नाम दिया जाता है क्योंकि ये H के shape के अंदर हमारे पास मौझूद है और इसके ये जो हमारे पास portions बने वे इसको नाम दिया जाता है limbs का इसको क्या नाम देता है limbs का नाम दिया जाता है इस practical को करने के लिए H Landor's ने इसके एक portion के अंदर फिल कर दिया AGNO3 और AGNO3 क्या चीज़ होती है Silver Nitrate बहुत जादा Simple Experiment है देखिएगा आपनों को बासानी इंशाल्ला मैं समझा दूँगा हमें ये चीज़ प्रूब करनी है कि reaction start होने से पहले का mass और reaction end होने के बाद का mass आपस में क्या होता है बराबर होता है इसके लिए काम इन्होंने ये किया कि इस H-shape tube के अंदर एक portion में फिल कर दिया Silver Nitrate और Silver Nitrate का formula है AGNO3 और इसके दूसरे portion के अंदर इन्होंने फिल कर दिया sodium chloride का solution NaCl का इसके अंदर फिल कर दिया इन्होंने solution ये Silver Nitrate है AGNO3 इसका solution यहाँ पर लिख भी दूँ AGNO3 का बनावा solution और नुसरी चीज़ sodium chloride का बनावा solution हमारे पास दोनों portions के अंदर मौजूद है इस H-shape tube को जब circulate करवाएंगे तो उससे होगा ये कि AGNO3 यहाँ से इस तरफ जाएगा और sodium chloride यहाँ से इस तरह आएगा और एक reaction perform होगा इस reaction को देखेगा कितना जाद है यह simple reaction है AGNO3 जब silver nitrate का reaction हम करवाएंगे sodium chloride के साथ भी देखेगा AGNO3 और इसका reaction करवा रहे है NACL के साथ तो बनने वाली चीज़ क्या होगी silver is having positive NO3 is negative NA positive CL is what negative इसका positive इसके negative के साथ आके जोड़ जाएगा और इसका positive इसके negative के साथ आके जोड़ेगा बनने वाली चीज़ होगी AG combined with CL बनेगा AG CL और दूसरी चीज़ यहाँ से NA आके combine हो जाएगा NO3 के साथ तो बनेगा NA NO3 sodium nitrate तो क्या है वाई AG NO3 और NACL यह बेज़ चीज़ आपसे combine होगी combine होने के बाद क्या बन किया AG CL और NA NO3 AG CL white color के precipitates की formation कर देता है white precipitates जब यह दोनुज़ चीज़ आपसे reaction करेंगी तो Ash Landlord से काम यह किया कि इन्हों ने reaction स्टार्ट होने से पहले इसका mass calculate कर लिया और जब reaction perform हो गया तो reaction perform होने के बाद इन्हों ने जब इन दोनों चीज़ों का mass calculate किया तो दोनों चीज़ों का mass क्या आ रहा था आपस में बराबर आ रहा था इसको ऐसे लिखा जा सकता है mass of reactant is equal to mass of product तो काफी सारे इससे related experiment perform किये गए और इसका bottom line यह है कि जितना mass reactant का होगा उतना ही mass आपके पास product का भी होगा उमीद करतों कि यह वीडियो आप लोगों को समझ आ चुकी होगी इंशालला फिर मुलाकात होगी नेक्स वीडियो में तब तक के लिए लापस